हावडा से विरॉल आये 05 व्यक्तियों में से 013 व्यक्ती कोरोना पोजिडिव पाएगे दरभंगा जिला में कोरोना संक्रमेत व्यक्तियों की संख्या बढ़कर नो हुई पस्चिम बंगाल के हावडा, कलकता से पांच व्यक्ति ट्रेवल एजेंसी की एक गाड़ी के माध्यम से चलकर दिनांक 5 मई 2020 को देर रात्री में दरभंगा जिला के बिरॉल प्रक्षंड में पहुंचे थे इन लोगों के बिरॉल पहुंचते ही स्थानी थानाक के द्वारा इनकी गाड़ी को इंटरसेप कर इनसे पुछताच किया गया और इन्हें प्रकंड स्थरी क्वारंटाइन केंदर में रखा गया इस प्रकार ये लोग अपने गाव घर में प्रवेश नहीं कर पाए पुछताच के क्रम में उक्त व्यक्तियों में से एक व्यक्ति के कोरोना पोजिडिव होने की बातें बताई गई जिला धिकारी, दर्भंगा के सनग्यान में यह मामला आते ही अगले दिन दिनांक 6 मई 2020 को उक्त सभी 5 व्यक्तियों को DMCH के आई सोलेशन वार्ड में लाकर उनका सैंपल लिया गया और जांच हेतु लैब भेजा गया जिसका जांच रिपोर्ट आज दिनांक 8 मई 2020 को प्राप्त हुआ है जांच में हावणा से आए 5 व्यक्तियों में से तीन व्यक्तियों का रिपोर्ट कोरोना पोजिडिव आया है वहीं दिनांक 22 अप्रेल की रातरी में दिली से कार के माध्यम से शुभन दर्भंगा लोटन वाले एक कोरोना पोजिडिव व्यक्ति के संपर्क में आये एक अन्य व्यक्ति का भी जांच रिपोर्ट पोजिडिव पाया गया है इस प्रकार दर्भंगा जिला में कुल कोरोना संक्रमित व्यक्तियों की संख्या 5 से बढ़कर नो हो गया है जिला दिकारी डॉक्टर त्य जागराजन एसे मद्वारा बताया गया है कि कोरोना पोजिटिव सभी व्यक्ति स्वस्त हैं, उनमें कोई लक्षन अभी नहीं दिख रहा है। उन्होंने बताया है कि DMCH के आई सोलेशन वार्ड में भरती सभी कोरोना पोजिटिव मरीजे वन उनके संपर्क में आए सभी व्यक्तियों के स्वास्त पर लगातार नजर रखी जा रही है। उन्होंने कहा है कि 5 माई को हावडा से बेरॉल दरबंगा आई कोरोना पोजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आए सोलेशन वास्त पर लगातार नजर रही है।